दोस्तों जिन ओपीसेस के अंदर Microsoft Excel में काम होता है वहाँ पे Microsoft Excel में सबसे ज़्यादा यूज होने ओलो ओप्शन है फिल्टर और फिल्टर के अंदर एक्सल टुट्रियल चैनल में आप सबका सवकत काता हूं लाइट्स बेगिन तो दोस्तों जैसी कि मैंने इंट्रो पार्ट में आप सिखा कि हम फिल्टर को डीटेल में सीखने वाले हैं तो इसके लिए मैंने यहां पे कुछ sheets नीचे ली है आपको दिखाए दिए रही है यहां पे text filter है, number filter है, filter by color है, advanced filter है, filter formula है, auto filter है इतनी सारी sheets है और इन में हम काम करने वाले है यह सारी sheets आपको description में practice के लिए मिल जाएगी वहां से आप download कर सकते हैं फिलाल तो यहां पे शीट में क्या data है वह एक बार देख लेते है order ID है, order date है, customer name, country, state, city and region यहां पे शीट में यह data है, number filter में देखेंगे तो यहां पे region के आगे sales quantity, profit भी आड़ किया है, number filter देने के लिए, filter by color ऐसे अलग-अलग sheets आपे हैं सबसे पहले मैं आपको बता हूँ कि filter को हम access कैसे कर सकते हैं filter को हम दो तरीके से access कर सकते हैं एक shortcut key के जरीए और दूसरा हम menu से access कर सकते हैं तो shortcut key क्या है, यह पहले मैं आपको बता देता हूँ keyboard पे आप प्रेस करेंगे Ctrl-Shift-L तो यहाँ पे आपको दिखाए दे रहा है, यह filter apply हो चुका है आप कैसे पता चलेगा, आपको filter apply हो चुका है यहाँ पही देखिए, छोटा सा ultra triangle आ रहा है न तो आप समझ जाओ कि यहाँ पे filter apply हो चुका है तो यह जो filter है, इसके जरी हम कैसे filter करेंगे, वो देखेंगे लेकिन यह menu से कैसे access कर सकते हैं menu में आपको data tab में जाना है, जो कि already मेरा data tab यहाँ पे click है और उसके अंदर आपको filter यहाँ पे options दिखाए देता है data tab में filter, यहाँ पे आप click करोगे तो यह filter access होगा अब मैं click करूँगा, suppose इसके उपर दुबारा तो यह remove हो रहा है फिर से मैं click करूँगा, यहाँ पे apply हो रहा है अब filter में यहाँ पे कोई भी column के उपर, जैसे मैंने country column के उपर यहाँ पे drop down arrow दिखाए दे रहा है, filter apply करने के लिए तो मैंने यहाँ पे drop down arrow पे click किया okay, click करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले उपर sort option दिखाए दे रहा है, sort a to z, z to a, यह options दिखाए दे रहा है फिलाल यह sort का वीडियो नहीं, sort के उपर मैंने एक अलग सा वीडियो बना है उसमें text ही है, अगर ऐसा कोई column हम लेते है, जहाँ पे number से, जैसे यहाँ पे sales में number है तो यहाँ पे क्या आ रहा है लिखे देखिए, number filters, right और number filters के according यहाँ पे filter के conditions आ चुके है, तो वो हम देखेंगे फिलाल text filter में यहाँ पे country में आते, यहाँ पे click करते, अगर मैं कोई specific country को यहाँ पे display करना चाहता हूँ तो यहाँ पे directly मैं क्या करूँगा, यह select all को uncheck करूँगा और उस country को check करूँगा France country का record देखना चाहता हूँ, बस मैं check करूँगा, ok करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते है, France Country का एक ही record है, तो वो apply हो रहा है, अगर मैं चाहता हूँ, France के साथ-साथ Italy, तो यह France और Italy, यह दोनों country का record आ रहा है, और यहाँ पे आप देख सकते है, left side में कि इसकी उपर filter apply हो चुका है, यहाँ से भी आपको पता चल रहा है, जैसे आप Excel में filter apply करते हो, तो यहाँ पे left side में row जो होते है, blue color में दिखाए देते हैं, याँ पे filter है, और row number में भी नहीं दिख रहा है, मतलब proper order में भी नहीं दिख रहा है, 1, 2, 3, 4, क्योंकि बीच-बीच के row गायब हो चुके filter की वज़से, तो यह filter apply है, यहाँ से आपको पता चल अच्छा, कौन से column पे filter apply है, यहाँ से पता चल जाता है, यहाँ पे देखिए इसमें जो down arrow दिख रहा था या फिर ultra triangle दिख रहा था, वहाँ आपको filter का sign भी दिखाए दे रहा है, तो आपको यह पता चल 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 लिए, कौन से column पे filter apply है, यहाँ पे जाकर आप इसे clear filter तो यह filter remove हो जाता है, देखिए यह पहले चीज़े आपको पता हो सकती है पहले से, लेकिन मैं यहाँ पे beginners to advance, यहाँ पे filter को पूरा explain कर रहा है, और एक चीज में समझा रहा हूँ, जिनको पता नहीं उनको यह पहली बार वो देख रहे होंगे, कि यह filter कैसे apply होता है, तो उ वैसे मैं यहाँ पर type करूँगा, यह देखिए, यह अकेली ही select हो जाएगी city, right, और बाकी का सब deselect हो जाएगा, और उसी का record आपको यहाँ पर दिखाए देगा, तो आप ऐसे search भी कर सकते है, right, okay, दूसरी चीज, search तो हो गया, अब मैं suppose यहाँ पर click करता हूँ, उसके नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर country पर click कर देता हूँ, country पर click करने के बाद एक dialogue box आपके सामने आ रहा है, इस dialogue box में सबसे पहले आ रहा है equals, जो equals में condition देना चाहते है, मैं दूनना चाहता हूँ, Austria, okay, यह वाली country का record, city या country, जो भी आपने column को filter किया, मैंने country को किया, basically country यहाँ पर बोलना चाहिए, तो यहाँ पर country मैंने ले लिया, okay, तो मैंने यहाँ पर country का नाम type किया, equal to Austria, और okay करूँगा तो हो जाएगा, और यहाँ पर end और और क्या दिया है, मतलब Australia के साथ मैं और किसी को record लेना चाहता हूँ, तो मैं और लूँगा यहाँ basically और मतलब एक साथ दो country आ जाएगी, और equals to Austria के साथ साथ मैं लेना चाहता हूँ, Italy या France जो भी है, आप लेना चाहते, तो अब okay कीजिए, दिखिए, Austria और Italy यहाँ पर दो एक साथ आज जाएगे, तो यहाँ से आप इस तरह से equals में जाकर, दो conditions भी लगा सकते है, clear filter कर देता जाए, तो Austria में लेता हूँ, बस यहाँ पर does not equal रखा है, यहाँ पर देखिए, does not equal, Austria रखा है, यहाँ पर मैं okay करता हूँ, यह देखिए, Austria का जो record वो गायब हो चुका है, बाकी सारी country का record आ चुका है, Germany है, Spain है, Italy है, Denmark, सब कुछ आ गया, और यहाँ पर click करके, मैं इसे clear filter क करना चाहूंगा, okay, यहाँ पर click करके, यहाँ पर आप text filters में जाकर, जो filter apply करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं, दिखाए दे रहे हैं, आपको equals में जाओ, does not equal में जाओ, यहाँ पर begins with में चाहते हैं, अभी, अभी begins with क्या होता है, अभी बार बार मैं यहाँ पर इस dialogue box में begins with में जाओ, फिर से ऐसा करो, तो यहाँ पर देखिए, सारे के सारी चीज़ी यहाँ से भी मिल जाती है, begins with की जग आप less than लेना चाहते हो, greater than लेना चाहते हो, does not equal to लेना चाहते हो, जो भी अलग अलग दी है, यहाँ पर, फिलाल less than, greater than तो नहीं apply हो सकते हैं, यहाँ पर, क्योंक जैसे यहाँ पर ले लो cities में, मैं यहाँ पर click कर रहा हो, और text filter में जा रहा हो, begins with L लिख रहा हो, begins with L और ok कर रहा हो, देखिए, L से यह दो अलग-अलग cities डिस्प्ले हो रही है, right, so clear filter, तो यहाँ पर यह आपको idea आ चुका है, कि filter में text filter begins with कैसे होता है, end with, मतलब यह particular character से end होने हाली country, its का record, country के लिए filter दे रहा है, contents, अब यह contents बहुत useful है, suppose example ले लो किसी का नाम है, जिसमें एक सरनेम repeat हो चुका है, जैसे यहाँ पर customer name में आप देख सकते है, जैसे यह बारनी सरनेम, तो मैं बारनी सरनेम का दो बार नाम आ चुका है, तो जितनी बार बारनी सरने सरनेम के लोग यहाँ पर आ जाएंगे, तो आप फिल्टर यहाँ पर लगा सकते है, तो आपको आईए आ चुका होगा कि यह फिल्टर कैसे apply करते है, contents क्या होता है, begins with क्या होता है, ends with क्या होता है, does not contents मतलब वह सरनेम वाले छोड़कर, अगर मैं वह सरनेम वाले छोड़कर बाकी के रेकॉर्ड रखना चाहता है, यह दोनों वह सरनेम के गायब होगे, filter apply हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं, and clear कर देता हो, तो ऐसे आप यहाँ पर filter लगा सकते है, custom filter में जाएंगे तो वही वाला dialogue box आएगा, और यहाँ से आप पिक कर सकते है, और custom filter में और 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 okay कर देता हो, तो यहाँ पर जितने भी बारनेज सरनेम जिनका भी है, बारनेज बारनेज जो भी बोलो आप, वह सब आ जाएंगे, लेकिन मैं चाहता हो कि and सात में, सात में चाहता हो मैं begins with, बारनेज सरनेम सात में begins with i, जिसका नाम i से begin हो रहा है, तो यहाँ पर क्या र मतलब दोनों चीज़े compulsory चाहिए मुझे या पर तो यह देखिए एक ही आ रहा है या पर दोनों बारने सरनेम की नहीं आ रहा है तो इस तरह से and भी हम दे सकते और भी हम दे सकते यह था text filter आपको definitely text filter एक detail level पर use करना समझ गया होगा अब हम बढ़ते नंबर फिल्टर की तरफ यहां पर नंबर फिल्टर की sheet में open कर रहा हूं और नंबर फिल्टर में यहां पर आता हो directly sales वाले column में यहां पर देख सकते sales वाले column में में click कर रहा हूं तो यहां पर text filter है तो यहां पर equals does not equals वह तो ही है साथ में greater than greater than or equal to less than less than or equal to between top 10 यह सारी चीज़े आ रही है तो अगर आप equal चाहते particular number तो मैं equal जाओंगा और यहां पर number type करूंगा equal suppose 224 number से equal तो वह ही record आ जाएगा बस उससे equal तो यह तो आपको number और उसके उपर जैसे 108 भी और उसके उपर का record मुझे चाहिए तो मैं okay करूंगा तो 108 भी include रहेगा इसमें 108 भी दिखाए देगा और उसके उपर के sales record यह आपको दिखाए दे रहे यह दिखिए 108 भी अगर मैं खाली greater than 108 लेता तो यह वाला record मुझे नहीं दिखता right मैंने greater than equal to लिया है क्योंकि 108 भी include हो जाए उसमें right अब मैं greater than की जगल less than लेना चाहता हो तो मैं less than ले सकता हूं वैसे मैं यहां पे between भी ले सकता हूं अब between क्या होता है मैं आपको दिखा दो पहले मैं clear कर देता हूं between मतलब दो number के बीच में so मैंने between पे click क्या और यहां पे between में मैंने लिया suppose पहला number है 50 और दूसरा number है सो पच्छास और सो के बीच में जो सेल्स है वही दिखाए दे राइट 50 और 100 के बीच का सेल्स ही दिखाए देगा okay so clear filters from sales तो यहां पे पच्छास और सो के बीच में ही जो इसल्स था वही दिखाए दे रहता भी आपको तो यहां पे फिर से हम जाएंगे number filters में Top 10 चाहिए आपको, Top 10, Top 5, Top 5 चाहिए, Top 5, यह दिखाए दे रहा है, यह Top 5 है, सब आ चुका है, इसको आप sorting कर सकते बाद में, Descending Order में, और यह Top 2 Bottom आ जाएगा, So, यहाँ पर मैंने Top 5 आपको दिखा दिया, कैसे करना है, Number Filters में जाहिए, Above Average, Below Average, Automatically क्या करेगा, यह पूरे कॉलम में, जो भी Number से उनकी Total करेगा, और उसका Average निकालके, उसके Average की उपर वाली Numbers को यहाँ पर दिखाएगा, Below Average चाहिए, Automatically Average निकालेगा, ओके, So, Number Below Average चाहिए, और Custom Filter में जाकर वही चीज़, आप Equals, And, और और इस्तमाल कर सकते, मतलब दो Number, दो Condition Match होनी चाहिए, उसके लिए आप End दे सकते, और दोनों में से कोई भी एक Condition Match होनी चाहिए, उसके लिए हम और दे सकते, जैसे आप चाहते है, Equals to 108, 108 से Equal रहना चाहिए, साथ में आप और एक Equal देना चाहिए, ऐसे दो Number चाहिए, 527, तो Equals to 108, यह दो ही यहाँ पर दिखाए देंगे, तो आप ऐसे और भी सेट कर सकते हैं, तो Number Filter आपको आइड़े आ चुका होगा, किस तरह से करना है, Number Filter ट्राइ कीजिए, यह सारे Options आपको मिल जाते हैं यहाँ पर, ओके, अब हम बढ़ते हैं, Next Filter की तरफ, यह वीडियो तो आगे चलते हैं रह यहाँ पर देर सारे कोर्स आयों सब्सक्राइब के साथ कंप्यूटर में मास्टर बनने के लिए मैंने रखें बहुत ही कंपीज में, जियां दोस्तों, बहुत ही कंपीज में, कोर्स आवैलेबल है, डिस्क्रिप्शन में, चेक आउट कीजिए, फिलाल तो आगी की टॉपि में आ रहा है, तो यहाँ पर मुझे यह जो कलर है, यही रेकॉर्ड देखने है, अपकोस मैं रिजन में जाकर सेंट्रल को फिल्टर लगा सकता हूँ, यहाँ पर जाकर, लेकिन मैं चाता हूँ कलर वाइस फिल्टर, तो मैं कोई भी कॉलम में क्लिक करूंगा, और क्लिक करन कंडिशनल फॉर्माटिंग सीखना है, तो मैं एक डीटेल वीडियो बनाने आलो, जिसमें कंडिशनल फॉर्माटिंग पूरी पूरी चीज़े एक्स्प्लें करने आलो, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथी मैं Excel डीटेल में सीखना चाते है, तो दिस्क ज़रूख इजी है, फिलाल यहा पर देखिया, यहाँ पर जो color आचुका है, यह yellow है, अब this yellow color को मैं करना चाता हूँ, filter तो filter by color में आप देखिए, right, okay, great, so, you got it, कि filter by color कैसे होता है, अब advanced filter की तरफ जाते है, अब दीखिए यह ye जो options थे, text filter, number filter, filter by color, यह चोपुझे मोने options अब आपको पड़ा-पड़ समझ में आए होंगे, अब हम देखते हैं advanced filter, basically मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, यहाँ पर मैंने region लिखा है, उस region के according, जो भी region लिखा है, central लिखा है, तो उसके according, यहाँ पर central region के जो जो record से, वो मैं side में यहाँ पर display करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर नई sheet लूँगा, और इस sheet पर मैं display करना चाहता हूँ, तो जो भी है, तो मैं पहले, यहाँ पर side में display करके दिखाना चाहूँगा आपको, सबसे पहले करना क्या है, आप अगर same sheet पर तो जाओ, data में, advanced filter में जाओ, यहाँ पर देखिए, data में, filter के बाजू में advanced, data menu, filter के बाजू में advanced, मतलब data tab के अंदर, तो यहाँ पर मैं click करूँगा, और जैसे में click करूँगा, यहाँ पर एक diala box आ रहा है, आपको select करना है, copy to another location, filter in the same place नहीं करना है, क्योंकि already filter क्या होता है, आमने देखा है, तो इस diala box में देखिए, तीन option आ रहा है, list range, criteria range और J column तक, पुरा पुरी column में select करूँगा, A column से लेकर J column तक, यह देखिए, A से J column, sheet का नाम आ रहा है, advanced filter, और A से J column, criteria range का पर, cursor यहाँ पर रखिए, पहले cursor यहाँ पर रखना है, blink होना चाहिए ऐसा, बहुत सरे लोग cursor रखना भूल जाते है, practically ज़रा ध्यान दीजे में क्या करूँ, cursor यहाँ पर रखिए, यहाँ पर region को ऐसा select कीजिए, आप देखिए, यहाँ पर region proper select 4 चुका है कि नहीं, L1, L2, बराबर L1 और L2 में हमारा region है, और copy 2, कहाँ पर रखना है, cursor यहाँ पर रखिए, cursor पहले यहाँ पर इस box में रखना है, उसके बाद कहाँ पर copy Central Zone का यार है, तो Central Zone का record चाहिए, अगर आपको लगता है कि यार नहीं, दूसरे zone का चाहिए, तो आप वो zone type कीजिए, और सारी process repeat कीजिए, मतलब सारी process यानि कि इस तरह से कीजिए, मैं दिखा तो आपको, Central की जगा अगर आपने यहाँ पर South Zone ले लिया, देखिए, यह South Zone मे अगरे देखिए, A to J column है, L1 to L2 है, N1 to W1 है, बराब बरे सब कुछ OK को दो, बस, right? फिल्टर हो चुका है, बस आपको Advanced Filter पे click करके OK करना पड़ेगा, लेकिन आप चाहते कि यह Dynamic हो, जैसे मैंने इंट्रोबाट में दिखाया है, तो उसके लिए आपको Filter Formula यूज करना आता, जो कि आई बटन पे link आपको दे दूँगा, Filter Macro, specifically चाहिए, तो मैं उसके उपर दुबारा वीडियो बना दूँगा, एकदम आसानी से, मतलब Automatic Filter कैसे होगा, आपके पास Office 2016 है, 2013 है, 2010 है, तो उस टाइम पे भी यह Dynamic Filter हो जाता है, क्योंकि Filter Formula तो बस 2021 में चलता है, Office के तो आपके पास यह नहीं है, Dynamic Filter नहीं हो रहा है, so don't worry, I am going to give you a trick, और उसका trick, already एक वीडियो है, जो कि आई बटन में दे दूँगा, और एक नय वीडियो बनाँगा, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, अब यहाँ पे मुझे इस sheet पे data लेना है, Advanced Filter से, यह भी देख नहीं शीट पे, यहाँ पे cursor रखना है, फिर यहाँ पे Advanced Filter उपन करना है, Copy to another location यह क्लिक कर लेना, यहाँ पे, क्लिक कर लिया, Least Range में, इस sheet में जाकर select करो, ऐसा, Right, Least Range में, Criter Range में, इस sheet में दुबारा जाओ, क्लिक करो, देखिए, इस sheet पे click कर रहा है, और select करो, और Copy to में यहाँ पे click करो, तो Advanced Filter जब आप नहीं sheet पे लेना चाहतो data, तो आपको क्या करना चाहिए, Basically, यह मैंने आपको detail में बता दिया, आपको समझ में होगा, वही हो रहा है, South Zone का filter आ चुका, यहाँ पे यह data नहीं दिख रहा था, मैंने column की size बढ़ा दिया, Simple है, यह hash-shar है, column की size बढ़ा दो, Okay, तो basically, आपको idea आ गया है, कि Advanced Filter नहीं sheet पे लेने के लिए, आपको पहले sheet पे cursor रखना है, उस sheet पे और Advanced Filter यहाँ से access करना है, और Advanced Filter डाइनमिक मतलब जैसे यह filter formula में होता है, अभी मैं आपको filter formula यूज़ करके दिखाने हो लाँ, और filter formula, Office 2021 में ही चलता है, यह तो यहाँ पे dynamic कैसे करेंगे, मैं यहाँ पे क्या कर देता हूं, मैं लिकता हूं, मैं यहाँ पे directly, तीन region है, तीन region के नाम यहाँ पे drop down बना देता ह। Data Validation, उपर देखिए, data validation, और यहाँ पे list, data validation, data validation, और यहाँ पे मैंने list लिया, और यहाँ पर drop down बन गया, यह data validation से आप बना सकते, right, least बनाना इसके पर भी वीडियो already created है चैनल के पर देख लेना, data giri नाम का एक वीडियो है, okay, तो यहाँ पर आप select करोगे, आप इसे color दे दो, थोड़ा से या लग लगे इसलिए, तो यहाँ पर select करोंगा, central zone, तो यहाँ पर central zone का record दीखना चाहिए, उसके लिए आपको filter formula लगाना होगा, is equal to, दीखे, filter, मेरे पास filter formula आ रहा है, आपकी case में नहीं आएगा, पुराना वर्जन है तो पहले बता देता हो, array, include, if empty, तो यहाँ पर array, include, if empty, यह तीन argument हमें देने, तो पहले array में हम पूरा का पूरा data लेंगे बेटा, आप पूरा का पूरा ऐसा भी data ले सकते, okay, c से लेकर j column, पूरा का पूरा ले लिया, comma, include, include क्या है, criteria देना है, include, include करना यह region, यह region दिखा देना, region, तो region के जो भी range है, वो select कर लो, यह पूरा column कर लो, और is equal to, यहाँ पर include के अंदर द मतलब, empty होने के बाद, आपको क्या दिखाना है, not value, not found, ऐसा आप कुछ दिखाना चाहते है, not found, right, इस तरह से, empty होने के बाद, मतलब, वो record ही नहीं मिला, तो आपको क्या दिखाना है, तो आप लिख सकते, not found, यह आपको कुछ भी नहीं लिखना है, तो वो आपकी उपर है empty रहेगा तो, तो आप यहाँ पर inverted comma में लिख दो, not found, enter करो, यहाँ पर आपको record मिल रहा है, क्या बात है, central मिल रहा है, अगर मैं यहाँ पर कुछ भी type कर दूँ, अभी यह data validation वैसे भी लेगा नहीं, यहाँ पर नहीं ले रहा है data validation, right, ओके मैं यहाँ एक काम कर देता south, south का आजाएगा, north, dynamic आ रहा है, तो यहाँ पर प्रॉपर data filter करके ले रहा है, यहाँ पर आप देख सकते आगे भी data आ चुका है, तो बस आपको यहाँ पर click करके यहाँ पर filter लेना है, लेकिन यहाँ पर अगर मैं data validation हटा तो थोड़ी देख के लिए, data में जाता हूँ, data validation यहाँ पर clear all कर देता हूँ, okay, और मैं कुछ भी लिख देता हूँ, okay, तो यहाँ पर क्या रहा है, देखे, not found, क्योंकि हमने not found वहाँ पर लिखा था, already formula के अंदर, तो इस तरह से filter formula को आप इस्तमाल कर सकते हैं, right, तो filter formula भी मैंने आपको बता दिया, filter, कि सारे options हमारे लग करता हूँ, जैसी मैं अगर यहाँ पर click करता हूँ, Germany की उपर, और मैं Germany का record देखना चाहता हूँ, तो मैं keyword की उपर, बस press करूँगा, alt 4, alt 4 से Germany का record आ रहे है, क्या बाद है, मैं इसे clear करना चाहूँगा, यहाँ पर clear filter कर देता हूँ, अब मैं चाहता हूँ, Italy का record देखना, Italy पर click करूँगा, alt 4, right, filter मैं यहाँ से भी remove कर सकता हूँ, ओके, या फिर मैं France का record देखना चाहता हूँ, alt 4, France का एक ही record शायद, alt 4, एक ही आ रहे है, तो यह कैसे हो रहा है, basically यह alt 4, इसलिए press हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे, alt 4, quick access toolbar में, मैंने add करके रखा और expert बनोगे, एक मिनिट में बहुत सारी चीज़े सीखने मिलेगी, okay, तो यहाँ पर filter यह आया कैसे, basically, मैं अगर Australia पर click करके, यह फिल्टर पर click करता हूँ, तो यह apply हो रहा है, और यह 4 नंबर की position पर, quick access toolbar पर, इसलिए alt 4 के साथ यह activate हो रहा है, तो यहाँ पर filter option लाने के आपके इसमें नहीं रहेगा, यहाँ पर राइट लिक करो, और customize quick access, देखिए, राइट लिक करके क्या करना है, customize quick access toolbar, जो options में बता रहा हूँ, बहुत easy है, बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए, auto filter यह चार नंबर पर है, अगर मैंने इसी से remove कर दिया है, यहाँ पर, और मैं यहाँ पर popular commands की जो को all commands लिलूगा, सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, all commands, और all commands में आपको au type करने के बाद auto filter, देखिए, au के अंदर आपको au के list में auto filter मिल रहा है, और इसे आप add करोगे, add करने के बाद इसका number देख लेना, यह number कितना आ रहा है, save, undo, redo, redo, form, auto filter, 5 number पर आ रहा है, तो alt 5, अभी alt 5 रहेगा, अगर मैं इसको 4 number की position पर रखो, click करके इसे उपर करो, यह तो alt 4 रहेगा, तो आप जो position रखना चाहते हैं, वो रख सकते, और यहाँ पर click करके, देखिए, alt 4, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, तो इस तरह से य होगी है, दोस्तो, कैसे लगा दोस्तो, यह filter का detail explanation, डेपिनेटल आपको पसंद आया होगा, मैंने तो कोशिश की हर एक चीज़ को detail में बताने की, अगर आपको लगता है कि यार कुछ और सीज़े मुझे बतानी चाहिए, तो आप ज़र मुझे कमेंट कीजिए, कमेंट ज़ स्राइल, learn more shots, real tutorial and lot of channels are there, आप check out कीजिए, description में है channels की link, फिलाल इतना है आज की वीडियो में, मिलते है अगले वीडियो के अंदे है, तब तक के लिए अपना कायाल रिखिएगा, बाई बाई